भारतीय खेल का जब भी जिक्र होगा, मिल्खा सिंह का नाम सबसे ऊपर की लिस्ट में लिखा जाएगा। फ्लाइंग सिख के नाम से जाने जाने वाले मिल्खा सिंह देश के पहले ट्रैक एंड फील्ड सुपरस्टार थे। फ्रेंड्स, बड़े ही दुख के साथ कहना पड़ रहा कि मिल्खा सिंह हमें अलविदा कह चुके हैं। शुक्रवार की रात चंडीगढ़ में इन्होंने अपनी अंतिम सांस ली है। तो चलिए फ्रेंड्स, इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी महत्वपूर्ण बन सकते हैं। मिल्खा सिंह एकमात्र भारतीय धावक थे जिन्होंने 400 मीटर की रेस में एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स दोनों में गोल्ड मेडल जीते थे और इसके साथ ही 1958 और 1962 में भी एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीते थे। इन्हें 1959 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। इनकी ऑटोबायोग्राफी भी है फ्रेंड्स। बुक का नाम है the race of my life. Book का नाम the race of my life. तो फ्रेंड्स, इतनी जानकारी आप लोग मिल्खा सिंह से रिलेटेड याद रखेंगे। देखिए यहाँ पे इनके रिकॉर्ड्स मैंने दे दिए हैं, आप वीडियो को पॉज करके या फिर pdf से पढ़ सकते हैं। हाय एवरीवन, आपके अपने चैनल इनक्रेडिबल Success में आपका स्वागत है। आज है संडे और आज हम लोग 14 जून से लेकर के 20 जून तक के झारखंड से related most important current affairs को डिस्कस करेंगे, जो JPSC, JSSC और झारखंड में आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, जितना हो सके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। और चलिए सबसे पहले को देखते हैं। आपके सामने पहला सवाल, हाल ही में बिशप पॉल लकड़ा का निधन हो गया है, वह कहाँ के निवासी थे? ऑप्शन है सिमडेगा, गुमला, रांची और धनबाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गुमला। धर्म प्रांत के धर्माध्यक्ष बिशप पॉल लकड़ा, जिनका भी हाल ही में पैंसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है, वे गुमला के रहने वाले थे और इनका जन्म 11 जुलाई 1955 को हुआ था। ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला सवाल, AICTE ने आइडिया लैब स्थापित करने के लिए चयनित 49 संस्थानों में से झारखंड के किस संस्थान का चयन किया है? तो अभी हाल ही में AICTE ने आइडिया लैब स्थापित करने के लिए देश भर के 49 इंस्टीट्यूट को सेलेक्ट किया है, जिसमें से झारखंड के BIT Mesra को सेलेक्ट किया गया है। तकनीकी शिक्षण संस्थानों के विद्यार्थियों की कल्पना व सोच को मूर्त देने, उन्हें एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए केंद्र के निर्देश पर AICTE ने आइडिया लैब स्थापित करने के लिए स्थापित करने का निर्णय ले लिया है और इसके लिए उसने झारखंड से BIT Mesra का चयन किया है। तो option B will be correct answer. अगला सवाल, पैब्लो पांडा नामक स्टोरी बुक किसने लिखा है? तो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये लिखा गया है रांची की स्वप्ना संचीता के द्वारा। रांची की स्वप्ना संचीता ने छोटे-छोटे बच्चों के लिए कई कहानियां लिखी हैं और इन कहानियों को लंदन के एक पब्लिकेशन हाउस ने पैब्लो पांडा नाम से जारी किया है।
स्वप्ना का कहना है कि ये कहानियाँ वैसे बच्चों के लिए हैं जो पहली बार किताब पढ़ना सीख रहे हैं। और फ्रेंड्स, यह पुस्तक पैब्लो पांडा 24 जून को किंडल पर रिलीज किया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पाने में झारखंड का पूरे देश में कौन सा स्थान है? पहला, पांचवा, पंद्रहवां, आठवां। तो फ्रेंड्स, केंद्रीय उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट के अनुसार अप्रैल 2020 से लेकर के मार्च 2021 के दौरान प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पाने वाले राज्यों में झारखंड का स्थान बताया गया है, जो कि झारखंड का पूरे देश में आठवां स्थान है। ओके फ्रेंड्स, और झारखंड में इस समय अवधि के दौरान पाँच हजार नौ सौ तिरानवे करोड़ रुपए का निवेश हुआ है। ये डाटा आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको याद रखना है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश पाने में झारखंड का पूरे देश में आठवां स्थान है। अगला सवाल, इंडियन डेल्फिक काउंसिल के संस्थापक अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, अभी हाल ही में इंडियन डेल्फिक काउंसिल के संस्थापक अध्यक्ष बनाए गए हैं और ये विजेंद्र गोयल को बनाया गया है। यहाँ पे विजेंद्र है, विजेंद्र गोयल को बनाया गया है। फ्रेंड्स, विजेंद्र गोयल इसके साथ ही कई पदों पर भी रह चुके हैं। ये झारखंड के पूर्व विशेष प्रतिनिधि, केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के पूर्व सलाहकार, national council on disaster management के चेयरमैन इत्यादि रहे हैं। आपको याद रखना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी। अगला सवाल, केंद्र सरकार के द्वारा झारखंड के किस राष्ट्रीय उच्च पथ को भारतमाला प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है? तो केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय उच्च पथ संख्या 75 को भारतमाला प्रोजेक्ट में शामिल कर लिया है। कुडू से लातेहार, डाल्टनगंज से गढ़वा होते हुए उत्तर प्रदेश की सीमा तक इस सड़क को फोर लेन बनाया जाएगा और इसका जो काम होगा वो पांच चरणों में किया जाएगा, पांच चरणों में पूरा होगा। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, हाल ही में रिलीज हुई स्वामी विवेकानंद के जीवन दर्शन पर आधारित फिल्म का नाम क्या है? पुनर्जागरण, अघोरी, ट्रैप्ड और टेलिंग पॉइंट। तो फ्रेंड्स, अभी हाल ही में रिलीज होने वाली है विवेकानंद के जीवन पर आधारित उस फिल्म का नाम है पुनर्जागरण, जिसे 26 जून को ओटीटी प्लेटफॉर्म हंगामा पर रिलीज किया जाएगा। इसकी जो शूटिंग हुई थी वो हजारीबाग और उसके आसपास के क्षेत्रों में हुई है और यह फिल्म स्वामी विवेकानंद के जीवन दर्शन पर आधारित है। ये तो यही क्वेश्चन पर ही है। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, निकी प्रधान व सलीमा टेटे, यहाँ पे सलीमा टेटे हो जाएगा। निकी प्रधान व सलीमा टेटे किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी। तो ये दोनों हॉकी से संबंधित है। ये दोनों झारखंड की है। निकी प्रधान खूंटी की और सलीमा टेटे सिमडेगा की है। अब आप लोग सोचेंगे ये करंट का क्वेश्चन क्यों है? तो फ्रेंड्स, खूंटी की जो निकी प्रधान है और सिमडेगा की सलीमा टेटे, इन दोनों का चयन टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम में किया गया है।
और ये निकी प्रधान का दूसरा ओलंपिक होने वाला है और सलीमा टेटे का पहला ओलंपिक होने वाला है, ये आप लोग ध्यान में रखेंगे। अब ये जो टोक्यो में ओलंपिक होने वाला है, ये होने वाला कब है? तो 22 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक टोक्यो में ओलंपिक खेल का आयोजन किया जाएगा, वो भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। अगला सवाल, झारखंड के कितने जिलों में ब्लड कंपोनेंट ऑपरेशन यूनिट की स्थापना की जाएगी? तो ये ब्लड डे के के तर्ज पर रखा गया है फ्रेंड्स। ब्लड डे कब होता है? 14 जून। तो झारखंड के छः जिलों में, झारखंड के छः जिलों में ब्लड कंपोनेंट ऑपरेशन यूनिट की स्थापना की जाएगी। वो छः जिले कौन कौन से हैं? तो हजारीबाग, रांची, पूर्वी सिंहभूम, पलामू, गुमला और गिरिडीह। कौन कौन से? हजारीबाग, रांची, पूर्वी सिंहभूम, पलामू, गुमला और गिरिडीह। इन छह जिलों के अस्पतालों में इसकी स्थापना की जाने वाली है और जिसके शिलापट का उद्घाटन झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन के द्वारा किया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, देश भर के टॉप टेन बी आर्क इंस्टीट्यूट में झारखंड के किस संस्थान को शामिल किया गया है? क्योंकि देश भर के टॉप टेन बी आर्क इंस्टीट्यूट में झारखंड के एक इंस्टीट्यूट को शामिल किया गया है और वह इंस्टीट्यूट है B I T Mesra. B I T Mesra के डिपार्टमेंट ऑफ आर्किटेक्चर को देश भर के टॉप टेन बी आर्क इंस्टीट्यूट में शामिल किया गया है। Education world India higher education के द्वारा 2021-22 की रैंकिंग जारी की गई है। ये रैंकिंग किसके द्वारा जारी की गई है? तो education world India higher education के द्वारा, जिसमें बीआईटी मेसरा के बीआर्क डिपार्टमेंट को छठा स्थान मिला है। तो आप लोग दोनों बात याद रखेंगे, देश भर के टॉप टेन बीआर्क इंस्टीट्यूट में शामिल हुआ है बीआईटी मेसरा, जिसमें इसका रैंक क्या है? सिक्स। और फ्रेंड्स यहाँ पे आया है बीआईटी मेसरा, तो मुझे एक करंट न्यूज और भी ध्यान में आ रहा है, शायद मैंने क्वेश्चन में नहीं लिया है। अभी हाल ही में सीआरपीएफ और बीआईटी मेसरा के बीच एमओयू साइन किया गया है। ये एमओयू क्यों साइन किया गया है? तो रक्षा सेवाओं में सीआरपीएफ सैनिकों के लिए दूरसंचार और सूचना प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने के लिए बीआईटी मेसरा और सीआरपीएफ के बीच एमओयू पे हस्ताक्षर किया गया है। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, झारखंड में बनी किस फिल्म को कांस महोत्सव 2021 में प्रदर्शित किया जाएगा? Most important question. Aghori, Dhumkudiya, trapped और टेलिंग पॉइंट, ये चारों झारखंड की मूवी है, लेकिन झारखंड की धुमकुड़िया फिल्म को कांस महोत्सव 2021 में प्रदर्शित किया जाएगा। झारखंड में बनी वास्तविक कहानी पर आधारित feature film Dhumkudiya Cannes film महोत्सव 2021 में प्रदर्शित होगी। कांस फिल्म महोत्सव का मुख्य जो संस्करण होगा वो 12 जुलाई को प्रदर्शित किया जाएगा। यह फिल्म धुमकुड़िया मानव तस्करी पर आधारित है दोस्तों। अभी तक इस फिल्म को पैंसठ से अधिक पैंसठ से अधिक प्रतिष्ठित पुरस्कार मिल चुका है। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है।
ओके फ्रेंड्स, और इस फिल्म को बनाया है पद्मश्री मुकुंद नायक ने बनाया है, पद्मश्री विजेता मुकुंद नायक के द्वारा बनाया गया है। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल, झारखंड के किस जिले में अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा? तो ये झारखंड के हजारीबाग में किया जाने वाला है फ्रेंड्स। हजारीबाग स्थित पशुपालन विभाग के गौरिया कर्मा मॉडल फार्म में से 800 एकड़ जमीन में अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण किया जाएगा। अगला सवाल, हाल ही में कीनू सूरज टुडू का निधन हो गया है, वह कौन थे? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हस्ती रह चुके हैं झारखंड के। संथाली समाज की विद्या की देवी बिंदु चांदन के पारंपरिक वाद्य यंत्र बनाम लोक संगीत के क्षेत्र में संस्कृति व परंपरा को बनाए रखने में अहम भूमिका निभाने वाले कीनू सूरज टुडू का भी हाल ही में निधन हो गया है फ्रेंड्स। और ये तो ये किस क्षेत्र से संबंधित हुए? संगीत से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? लोक संगीतकार। कीनू सूरज टुडू कौन थे? तो लोक संगीतकार। अगला सवाल, झारखंड के मनरेगा मजदूरों की दुर्घटना में मृत्यु दुर्घटना में मृत्यु होने पर कितने रुपए का प्रावधान दिया जाएगा? कितने रुपए का प्रावधान किया गया है? तो अभी हाल ही में मनरेगा मजदूरों की अगर दुर्घटना से मृत्यु हो जाती है तो उसके लिए कई प्रावधान किए गए हैं। तो जिसमें डायरेक्ट अगर दुर्घटना में मृत्यु होती है तो उसके लिए मजदूरों के आश्रितों को पचहत्तर हजार रुपये का देने का प्रावधान किया गया है। वहीं अगर दुर्घटना में आंशिक रूप से विकलांग अगर होते हैं तो सैंतीस हजार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा। और अगर सामान्य मृत्यु होती है तो तीस हजार रुपये दिया जाएगा। और अगर वहीं मनरेगा अंतर्गत निर्मित डोभा में डूबकर मरने पर आश्रितों को पचास हजार रुपये दिए जाएंगे। लेकिन हमें क्वेश्चन पूछा है कि मजदूरों की दुर्घटना में मृत्यु होने पर तो ये पचहत्तर हजार रुपये दिए जाएंगे। Option A will be correct answer. Okay friends, और ये देखिए ये इसके लिए एलिजिबल कौन कौन है ये भी मैं बता दूं। तो अधिकतम पैंसठ वर्ष तक के लिए जिन मजदूरों ने किसी भी वित्तीय वर्ष में कम से कम पंद्रह दिनों तक मनरेगा अंतर्गत काम किया है उन्हें वित्तीय वर्ष तथा उसके अगले वित्तीय वर्ष में इस योजना का लाभ मिल सकेगा। ओके फ्रेंड्स, अगला सवाल और आज का लास्ट सवाल, काव्य संग्रह वेब जियोर की लेखिका कौन है? तो झारखंड की रांची साहित्य झारखंड की रांची की साहित्यकार चित्रा सिंह के द्वारा वेब जियोर लिखा गया है। फ्रेंड्स, ये पुस्तक का भी हाल ही में लोकार्पण किया गया है इस काव्य संग्रह का, और इसका लोकार्पण कल्पना सोरेन के द्वारा किया गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी चित्रा सिंह, जिनके द्वारा काव्य संग्रह लिखा गया है वेब जियोर। ओके फ्रेंड्स, ये थे आपके जून के थर्ड वीक के चौदह जून से लेकर के बीस जून तक के झारखंड से related most important current affairs के क्वेश्चन। आई होप आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा है। वीडियो को लाइक कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आप एक भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो इस बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे इनक्रेडिबल सक्सेस के द्वारा अपलोड की हुई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। फ्रेंड्स, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसा लगता है या फिर कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो हमारे telegram channel से ज़रूर जुड़े pdf के लिए। Okay friends, thank you for watching this video. Take care till the next session. Bye.